इस्राइल हमास युद्ध की वज़े से पूरा मीडिल इस्ट इसकी चपेट में आने लगा है क्योंकि पहले गाजा में इस्राइली सेना हमास से लड़ रही थी वहीं दूसरी तरफ उत्री इस्राइल पर हिजबुला कहर बरबारा है इस्राइली पी-म की हमास के खात्मे वाली कसम ने इस्राइली सेना को इस समय दो फ्रंट पर जंग लड़ने के लिए मजबूर कर दिया है हिजबुला के रॉकेट ड्रोन मिसाइल हमलों से इस्राइली सेना दहल रही है इन हमलों में इसराइली फॉज के इंफ्रास्ट्रक्चर भी नश्ट हो गए है। उत्री इसराइल पर लिबनान के हिजबुला लडाकों का साया मंडरा रहा है। लिबनान के प्रतिरोधी गुट के हिंसक हमलों से बेहाल इसराइल अब हमास के साथ साथ लिबनान से भी जंग कर सकता है। ऐसी आशंका जताई जा रही है कि इसराइल और लिबनान के हिजबुला समू में भीशड युद्ध छिड़ सकता है। लेकिन इसराइली हमलों की आशंका के बीच भी हिजबुला के हमलों में कोई कमी नहीं आई है। इसराइल के लिए लड़ पाना इतना आसान नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर अमेरिका ने इसराइल का साथ नहीं दिया है। इसराइल और हिजबुला के बीच जंग की आशंकाओं को देखते हुए अमेरिका ने पहले ही कह दिया है कि वह लिबनान में हिजबुला के साथ युद्ध के खिलाफ इसराइल की मदद करने में सक्षम नहीं होगा। इसराइली सेना ने भी हिजबुला पर हमले करने के मौके से पीछे नहीं हटा है। कुछ महीने पहले दक्षिडी लिबनान में हवाई हमले में हिजबुला के दो कमांडरों और हिजबुला के तीन लड़ाकों की मौत हो गए थी। हवाई हमलों में राडवान फोर्स के पश्वी शेत्र के रॉकेट और मिसाइल यूनिट के कमांडर मौम्मद हुशेन शोहरी की मौत हुई। आईडियाफ ने बताया कि मौम्मद हुशेन शोहरी ने लेबनान से इसराइली शेत्रों की और हमले की योजना बनाई थी। झाल झाल...